नमस्कार, मेरा नाम Shashwata Bayen है, मैं वेस्ट बंगाल में रहने वाला हूँ। एक्चुअली मैं इस वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि ताकि मैं अपने केंद्रीय और राज्य सरकार को मैं अपनी बात बता सकूँ सकूँ कि इस Corona वायरस या covid19 लेके जो दहशत फैला हुआ है या जिस तरह से अपना राज्य सरकार और केंद्रीय सरकार मिलके लॉकडाउन के ज़रिए बहुत अच्छा प्रयास कर रहा है, तो उसके बारे में मैं अपना थोड़ा राय देना चाहता हूँ। देखिए, अभी फ़िलहाल 21 दिन के लिए लॉकडाउन है, लोग घर से नहीं निकल रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अपना ज़रूरत का सामान ख़रीदने के लिए, चाहे कुछ खाने का सामग्री हो या कुछ मेडिसिन हो, दूध हो, कुछ भी हो, लोगों को निकलना भी पड़ रहा है, चाहे कम मात्रा में हो लेकिन निकलना पड़ रहा है। और बाज़ार तो आप सबको मालूम है कि थोड़ा बहुत तो भीड़ रहता ही है। तो ये लॉकडाउन 100% लॉकडाउन होने के बाद भी कहीं ना कहीं तो लोगों को निकलना पड़ रहा है और लोग लोगों से मिल रहे हैं एक दूसरे से। और कहाँ से ये covid19 किसके मतलब छूने से या किसी के संस्पर्श में आने से किसके पास आ जाएगा, वो फिर घर में वो बीमारी लेके आएगा, ये किसी को भी नहीं मालूम। तो मैं हाथ जोड़ के मेरे राज्यों और केंद्रीय सरकार को ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस लॉकडाउन के दरमियान अगर हर घर में हर घर में हर सदस्यों को अगर थर्मल स्क्रीनिंग के ज़रिए हर किसी को चेक किया जाए, मैं मान रहा हूँ कि अपना 135 करोड़ की आबादी में बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर हम पोलियो का ड्रॉप हर घर में जाके दे सकते हैं तो इस घड़ी में, इस मुसीबत की घड़ी में ऐसा सरकार क्यों नहीं कर पाएंगे? करना चाहिए। अगर ज़रूरत पड़े तो पुलिस है, प्रशासन है, या लोकल जो भी इलाके का काउंसिलर है या पंचायत का सदस्य है, उन लोगों का साहाଯ୍य लीजिए, सहायता लीजिए। और मेरे ख्याल से हर एक घर में जाके बच्चे से लेके बुज़ुर्ग तक सबको थर्मल स्क्रीनिंग होना चाहिए। और इसमें से कम से कम पता तो चलेगा। हाँ, ये भी मैं मान रहा हूँ कि हर हर टाइम ये हंड्रेड परसेंट मतलब रिजल्ट भी नहीं आता, ये भी बात सही है, लेकिन मोटा मोटी सिक्सटी सेवेंटी एट्टी परसेंट तो समझ में आएगा कि किसका है किसका नहीं है। अभी क्या है कि हम लोग अभी भी स्टेज टू में है और जिस तरह से फैल रहा है, आज का डेट में एट सेवेंटी, आठ सौ सत्तर लोग पॉजिटिव है और नाइन्टी लोगों का मौत हो चुका है ऑलरेडी। तो अभी अगर हम लोग नहीं संभलेंगे तो इटली, चाइना या यूएसए बनने में ज़्यादा देर नहीं लगेगा। इंडिया सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश में से एक है, चाइना के बाद इंडिया। और जनघनत्व जिसको हिंदी में बोलते हैं, क्या बोले, मतलब पॉपुलेशन का जो गैदरिंग है वो सबसे ज़्यादा इंडिया में, चाइना से भी ज़्यादा।
तो इस टाइम पे अगर हम, मैं सरकार को यही हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा कि हर एक घर में जाइए, जाके अपना थर्मल स्क्रीनिंग के ज़रिए कम से कम जितना हो सके सबको चेक कीजिए। कम से कम पता चलेगा कि हाँ इस इलाके में कम से कम एक अगर पॉजिटिव आए तो उस जगह को पूरा के पूरा लॉकडाउन कीजिए। लॉकडाउन मीन्स लॉकडाउन, घर के बाहर कोई कदम नहीं रखेगा चाहे कुछ भी हो जाए। और ज़रूरत का सामान अगर थोड़ा बहुत उस इलाके में लगे तो वो सरकार या जो स्थानीय जो भी क्लब या संगठन रहेगा वो लोग वो जिम्मेदारी लेंगे कि हाँ इस जगह पे इस इलाके में पॉजिटिव आया तो यहाँ पे कोई भी नहीं निकलेगा। तो अभी बहुत अच्छा टाइम चल रहा है कि 21 दिन का लॉकडाउन चल रहा है, 4 दिन हो चुके हैं ऑलरेडी। इस दरमियान अभी भी बीस इक्कीस मतलब पंद्रह सोलह दिन है, हर एक घर में जाके थर्मल स्क्रीनिंग करना मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी है। तो प्लीज़ मैं केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार सबको यही रिक्वेस्ट करूंगा कि कम से कम हर एक घर में जाके बच्चे से लेके बुजुर्ग तक सबको थर्मल स्क्रीनिंग कीजिए ताकि पता चले और इस बीमारी को ज़्यादा फैलने मत दीजिए। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो को लाइक करें ना करें कोई बात नहीं, लेकिन शेयर ज़रूर करें। अगर लगे कि मैं कुछ अच्छाई के लिए बोल रहा हूँ तो शेयर ज़रूर कीजिए ताकि अपना पीएम या सीएम तक ये वीडियो पहुँचे और इस तरह का कोई स्टेप या इससे अच्छा भी कोई स्टेप हो, अगर उन लोगों को लगे कि इससे अच्छा भी कोई स्टेप है तो वो लीजिए, क्योंकि खाली लॉकडाउन से मेरे ख्याल से तो कुछ होने वाला है नहीं। कैसे होगा, क्योंकि लोग तो निकल रहे हैं, बाजार जा रहे हैं, किसी काम से जा रहे हैं, लोग तो निकल रहे हैं। घर में 10 मेंबर है, एक तो निकल रहा है कम से कम, या 4 मेंबर है, एक तो निकल रहा है, वो एक ही तो बीमारी लेके आ सकते हैं। तो इस टाइम जो लॉकडाउन चल रहा है इसी टाइम सब कोई घर में है, तो प्लीज़ आप लोग थर्मल स्क्रीनिंग कम से कम कीजिए हर एक घर में, हर एक लोगों को, ताकि कम से कम 60, 70, 80% तक पता चले कि किसका पॉजिटिव होने का चांसेस है, उसको हम हॉस्पिटल में या कहीं पे भी ले जाके उनका चिकित्सा करवा सकते हैं। बस यही कहना था। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सबको ही आराम से रहिए, डरिए मत। सरकार बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, राज्य केंद्र सरकार दोनों मिलकर बहुत अच्छा काम कर रहा है। मैं अपने तरफ से दोनों सीएम पीएम हर राज्य की हर सरकार को मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा कि इस मुसीबत की घड़ी में आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी है। Thank you.